हेलो फ्रेंड्स, ये सेशन एक्सक्लूसिवली आपके लिए है। अगर आप बहुत सारी मोटिवेशनल ट्रेनिंग अटेंड करते हैं, लॉ ऑफ अट्रैक्शन पे बहुत सारे वीडियोस देखते हैं, बुक्स पढ़ते हैं, आप Affirmation प्रैक्टिस करते हैं, विजुअलाइजेशन प्रैक्टिस करते हैं, बहुत एफर्ट्स करते हैं आप, लेकिन फिर भी आप जो रिज़ल्ट चाहते हैं वो रिज़ल्ट ना तो प्रोड्यूस कर पाते हैं और ना तो आप अपनी उस कमी का पता लगा पाते हैं कि अगर रिज़ल्ट नहीं आ रहा है तो क्यों नहीं आ रहा है। सारी बुक्स बात करती हैं, सारे ट्रेनर्स बात करते हैं कि विजुअलाइजेशन कर लोगे तो ये हो जाएगा, Affirmation कर लोगे तो वो हो जाएगा। आप सारी कोशिश तो करते हैं लेकिन होता तो कुछ है नहीं। अगर ये प्रॉब्लम आप भी फेस कर रहे हैं तो इस सेशन को, इस वीडियो को लास्ट तक देखिए, आपके क्वेश्चन का आंसर इस सेशन में छुपा हुआ है। सो हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम Vivek Rathore है, मैं ऑथर और न्यूरो Psychology एक्सपर्ट हूँ। आज जो इशू मैंने आपको शेयर किया उसका मैं आपको सॉल्यूशन शेयर करूँगा, क्योंकि इसका जो सॉल्यूशन है वो हमारे न्यूरो साइंस में छुपा हुआ है। उसके लिए हमें अपने ब्रेन के बारे में कुछ समझना होगा, क्योंकि देखिए जो भी मैनिफेस्टेशन है ये हमारे माइंड और हमारे ब्रेन के थ्रू होके जाता है। और ज़्यादातर चीज़ें जो आप लोग सीखते हैं, जो पढ़ते हैं, जो जानते हैं, वो सारी चीज़ें माइंड के बारे में होती हैं। ब्रेन को लेके हमारे पास इंफॉर्मेशन कम होता है और जो भी हम लोग स्टक करते हैं, रिजल्ट प्रोड्यूस नहीं कर पाते हैं, तो कुछ ना कुछ ब्रेन के बारे में कुछ बहुत इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है जो आप मिस कर रहे हैं, जो मैं आज आपको शेयर करता हूँ। सो, इन सब इश्यूज़ का जो सॉल्यूशन है उसको मैं बोलता हूँ लॉ ऑफ रेफरेंस पॉइंट। इसका मतलब क्या है? देखिए फ्रेंड्स, हमारा जो ब्रेन है वो फंक्शन करता है अराउंड हमारे ब्रेन में जो पास्ट की जो मेमोरीज हैं उसको वो बेस बना के वर्क करता है। तो जब भी हम लोग कोई टेक्निक प्रैक्टिस करते हैं तो उसका जो मेन पर्पज़ ये होता है कि क्या वो हमारे ब्रेन के पास्ट मेमोरी को इरेज कर पा रहा है, क्या वो हमारे रेफरेंस पॉइंट को चेंज कर पा रहा है। क्योंकि देखिए जो हम लोग अपनी लाइफ में वैसी सिचुएशन अट्रैक्ट करेंगे जिस तरह के रेफरेंस पॉइंट को हम लोग फॉलो करेंगे। और हमारे ब्रेन का एक डिफ़ॉल्ट फंक्शन होता है कि जो हमारे जो पास्ट की जो मेमोरीज हैं, हमारे ब्रेन में जो ऑलरेडी जो पास्ट के जो इंसिडेंट हैं, उसी को हमारा ब्रेन, हमारा माइंड रेफरेंस पॉइंट बना के वर्क करता है। और यही रीज़न है कि वो आपकी लाइफ में वैसे ही दिन आते रहते हैं जैसे दिन आप जी चुके हैं, आपकी लाइफ में वही रियलिटीज़ आती रहती हैं जो रियलिटी को आप जी चुके हैं। तो सॉल्यूशन क्या है? सॉल्यूशन ये है कि अगर किसी टेक्निक से, किसी प्रोसेस से, किसी फार्मूले से, किसी framework से अगर हम अपने रेफरेंस पॉइंट को चेंज कर दें, अगर हम अपने ब्रेन में ऐसे पैटर्न्स डेवलप कर लें कि हमारा जो ब्रेन है वो पास्ट की नेगेटिव चीज़ों को रेफरेंस पॉइंट ना बना के फ्यूचर की पॉजिटिव चीज़ों को रेफरेंस पॉइंट बनाना शुरू कर दे, तो हमारा रेफरेंस पॉइंट चेंज हो जाएगा। और जब तक आपका रेफरेंस पॉइंट चेंज नहीं होगा तब तक आपका जो मैनिफेस्टेशन है वो ज़्यादातर केसेस में वर्क नहीं करेगा। हम बात कर रहे थे कि अपने रेफरेंस पॉइंट को चेंज करके हम लोग अपनी डीपेस्ट डिज़ायर को मैनिफेस्ट कर सकते हैं। अगर हम लोग अपने रेफरेंस पॉइंट को चेंज नहीं करेंगे तो आप जो भी टाइम इन्वेस्ट कर रहे हैं, जो भी आप टाइम एंड मनी इन्वेस्ट कर रहे हैं इन सब साइंस को सीखने में, लॉ ऑफ अट्रैक्शन सीखने में, NLP सीखने में, आप अपने टाइम का बेस्ट यूटिलाइजेशन नहीं कर रहे हैं। So how to implement it, मैं आपको सिंपल थ्री स्टेप का प्रोसेस बताता हूँ। स्टेप नंबर वन, सबसे पहले यूज़ पावर ऑफ इंटेंशन। सबसे पहले इंटेंट सेट कीजिए। जो भी आप शिफ्ट चाहते हैं, जो भी आप चेंज चाहते हैं, उसके लिए सबसे पहले पावर ऑफ इंटेंशन की प्रैक्टिस कीजिए। वो आपके ब्रेन में चेंजेस लाएगा, आपके आपकी फिजियोलॉजी को, आपके ब्रेन को, आपके बॉडी को, आपके इमोशंस को रेडी करेगा उस पॉजिटिव पॉसिबिलिटी के लिए जो आप मैनिफेस्ट करना चाहते हैं। स्टेप नंबर टू, आप वो स्टेटमेंट लिखिए। आपको जो भी लगता है कि अगर आप सक्सेसफुल होते हैं, मान लीजिए दो तीन साल बाद होते हैं, पाँच साल बाद होते हैं, तो जो आपकी रियलिटी होगी, तब जो आपकी लाइफ का जो सच होगा, उस स्टेटमेंट को लिखने की कोशिश कीजिए। उस स्टेटमेंट को बार बार लिखिए और बार बार पढ़ने की कोशिश कीजिए। अगर आप उसे बार बार लिखेंगे, बार बार पढ़ेंगे, तो वो आपके ब्रेन का रेफरेंस पॉइंट चेंज होगा। एंड स्टेप नंबर थ्री, आप थैंकफुलनेस की प्रैक्टिस कीजिए। ये थ्री स्टेप प्रैक्टिस करके आप अपने रेफरेंस पॉइंट को चेंज कर सकते हैं। सो होप मैं आपको मैसेज कन्वे कर पाया। इन शॉर्ट में समराइज करता हूँ। कई ज़्यादातर लोग का Affirmation, लॉ ऑफ अट्रैक्शन या NLP जो भी वो टेक्निक्स प्रैक्टिस कर रहे हैं वो वर्क नहीं करता है, क्योंकि जब तक आप अपना रेफरेंस पॉइंट चेंज नहीं करेंगे वो वर्क नहीं करेगा, क्योंकि हमारे ब्रेन को एक रेफरेंस पॉइंट चाहिए होता है। रेफरेंस पॉइंट चेंज करने का थ्री स्टेप का ईजी प्रोसेस मैंने बताया, आपको बताया। Step number one, power of intention को यूज़ कीजिए। स्टेप नंबर टू, अब से कुछ साल बाद आपकी लाइफ की जो भी रियलिटी होगी, जो भी पॉसिबिलिटी आपको लगता है, आप उस स्टेटमेंट को बार बार लिखिए, उसको पढ़ने की कोशिश कीजिए। एंड थर्ड, आप थैंकफुलनेस की प्रैक्टिस कीजिए। ये थ्री स्टेप का जो प्रोसेस है आपके रेफरेंस पॉइंट को काफ़ी हद तक चेंज कर देगा। और अगर आप इस न्यूरो Psychology को, न्यूरो साइंस को, ब्रेन साइंस को डीपली समझना चाहते हैं तो नीचे लिंक दिया गया होगा, आप उसके थ्रू हमारे कम्युनिटी में आइए। हम लोग आपको अपॉर्चुनिटी शेयर करेंगे कि जो भी हम लोग के, जो भी हम लोग का एक सिस्टम या एक फॉर्मेट होता है या जो प्रोग्राम होता है, उसमें उसको आप अटेंड करके उसको समझ के आप इसे इस साइंस को डीपली अंडरस्टैंड कर सकते हैं और मैनिफेस्टेशन को, अपने विशेष को मैनिफेस्ट करने के रैंडम एफर्ट्स को हटा के आप एक हंड्रेड परसेंट Certainty के प्रोसेस को आप फॉलो कर सकते हैं। सो, इसी के साथ आज का मैं सेशन क्लोज करता हूँ। आपको बहुत बहुत थैंक यू। मैं विश करता हूँ, मैं प्रे करता हूँ कि आपकी जो भी डीपेस्ट डिज़ायर है, जो आपकी जो वन डिज़ायर है, जो बहुत सालों से आप कैरी कर रहे हैं, वो जल्दी मैनिफेस्ट हो जाए। आप इस टेक्निक को प्रैक्टिस कीजिए, रिजल्ट प्रोड्यूस कीजिए और कोई भी आपका क्वेश्चन है तो आप कमेंट बॉक्स में उसे पूछ सकते हैं। बहुत बहुत थैंक यू।